हाई दोस्तों कैसे हो सब और क्रेक्शन स्टूडियो के इस ने ब्लोग में आप सब का स्वागत है दोस्तों आज हम घर में वीड ग्रास जूस मनाएंगे उसके लिए चलते हैं अपने किचन गार्डन में और वीड ग्रास को कुलेक करते हैं हमारे पास कुछ वेस्ट पाइप पड़ी थी तो हम उनमें वीड ग्रास को उगा रहे हैं और अब यह वीड ग्रास जूस के लिए बिलकुल त्यार हैं अगर आप चाहें तो आप ओट्स को भी उगा सकते हैं जिसे देशी भाशा में जूका जाता है यह वही जो है जो की कंजक उजन के दोरान उगाया जाता है घर में और आप जो देख रहे हैं यह हैं ओट्स ओट्स जादा गुनकारी होते हैं वीड से तो हमने डिसाइड किया तो इस बार ओट्स की हेती करते हैं और घर पे ही जूस त्यार करते हैं दोस्तों घर पे जूस बनाने के बहुत फैदे हैं इन में प्रेजर्वेट इसनी होते हैं जो की हमारी सेथ के लिए हानिकारक होते हैं और यह जूस बिलकुल फ्रेश होगा और आप चाहें तो इन में अपने स्वाद अमसा और चीजे भी आट कर सकते हैं जो की हम भी करने वाले हैं तो इस वीडियो को एंड तक जुरू देखेगा ताकि आप भी देख सकें क्या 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 चीजे आट कर सकते हैं घर पे वीड ग्रास जूस मनाते समयें अब हम अलोवेरा की कटिंग करते हैं और कुछ अलोवेरा की लीफ्स डालते हैं और अगर आप चाहें तो इसमें तुलसी आट कर सकते हैं अनाज को आट कर सकते हैं और कुछ हर्ब्स भी आट कर सकते हैं जैसे की अमरूद के पत्ते हो गए अब हम एलोवेरा की कटिंग कर लेते हैं और बीच में से जल निकाल लेते हैं जो कि हमें जूस के लिए चाहिए अब हम इन सब चीजों को अच्छे से साफ कर लेते हैं दोस्तों अगर आपके घर में किसी को शूगर है या फिर सेल कम रहते हैं ब्लड में तो आप इसका रेगुलर सेवन कर सकते हैं अलोवेरा जूस का और कोशिश कीजिए कि आप होममेड यूस कीजिए अलोवेरा जूस और वीड ग्रास जूस आप इन दोनों के मिक्स्चर से एक कॉंबिनेशन त्यार कर सकते हैं जो कि बच्चों से लेके बुज़ूर्गों तक हर किसी को पसंद आता है और यह जो जूस मैं घर पे बनाने वाला हूँ यह नॉर्मल अगर आप शीशी एक बजार से खरीवने जाएंगे वह पचास रुबे से कम की नहीं आएगी बॉटल और आप घर पे त्यार कर सकते हैं इसे जो कि फ्री में ही त्यार होगा अब हम इसे अच्छे से साफ कर चुके हैं और इसमें आरो वाटर अड़ करेंगे और हैंड ब्लेंडर को चला देंगे बीच में जिससे की सभी पत्तियां अपने सभी गुन पानी में ट्रांस्फर करते हैं और हम चान कर इस पानी को अलग से ग्लास में कुलेक कर लेंगे टैन टैन है तो दोस्तो हमारा वीड ग्रास और अलवेरा जूस बिलकुल त्यार है और आप गार्णीश के लिए ऐसे लेमन भी आड़ कर सकते हैं ताकि बच्चे भी इस पानी को पसंद करें तो दोस्तो आपको ये वीडियो हमारी कैसी लगी इसे कमेंट सेक्षन में जुरूर बताएं और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर जुरू करें और अगर आप चैनल में ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें और लेटेस अबडेट के लिए बैल आइकन जुरूर दुबाएं और इस करोना के समय में अपना और अपनी फैमली मेंबर्स का ख्याल रखें